नमस्कार दोस्तों, welcome to GK tricks. इस वीडियो में हम reet exam 2022 के लिए जो हमारी नाइन्थ यूनिट वाली सीरीज चल रही है राजस्थान के इतिहास वाली, उसको हम आगे बढ़ाते हैं। अभी तक हमने दो टॉपिक कवर कर लिए हैं। आज की इस क्लास में हम क्या देखने वाले हैं, तो आपके सामने ये रीट का सिलेबस है, नाइन्थ यूनिट यहाँ पर ये दे रखी है। इसमें हमने प्राचीन सभ्यता एवं जनपद, ये वाला टॉपिक हम बाद में करेंगे, इतिहास वाला, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति वाला टॉपिक, ये दो टॉपिक देख लिए हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है राजस्थान में प्रजामंडलीय आंदोलन। यहाँ तक हम इसको ले रहे हैं क्योंकि प्रजामंडल से काफ़ी अधिक प्रश्न बनते हैं, तो वो सब भी हम इस वीडियो में देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम राजस्थान के जो जनजाति और किसान आंदोलन है उनसे संबंधित क्वेश्चन देखेंगे। तो शुरुआत करते हैं, राजस्थान में प्रजामंडल से संबंधित जितने भी क्वेश्चन आए उनको देखते हैं। अब देखिए, इन क्वेश्चनों को देखने से पहले आपको ध्यान में क्या रखना है कि प्रजामंडलीय आंदोलन से किस प्रकार के क्वेश्चन अधिकतर आते हैं, तो उन सभी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। इनमें देखिए अधिकतर प्रश्न, एक तो प्रजामंडल की स्थापना कब हुई और किसने की, उनके संस्थापकों के नाम जरूर ध्यान रखना है क्योंकि यहीं से हर बार क्वेश्चन अधिकतर बनते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, गोपीलाल यादव, ठाकुर देशराज एवं रेवती शरण उपाध्याय राजस्थान के किस प्रजामंडल आंदोलन से संबद्ध रहे हैं? तो देखिए इन सभी का संबंध है भरतपुर प्रजामंडल से। सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा, तो आप ये ध्यान रखिएगा। उदयपुर में आयोजित अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद के सातवें अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? तो देखिए ग्राम विकास अधिकारी जो फर्स्ट शिफ्ट में पेपर हुआ था 2021 में, उसमें क्वेश्चन आया था। इसका सही आंसर है जवाहरलाल नेहरू ने। अलवर राज्य प्रजामंडल का गठन किस वर्ष किया गया? तो देखिए स्थापना से संबंधित अधिक, अधिकतर प्रश्न आते हैं, तो ये क्वेश्चन भी 2021 के अंतर्गत आया हुआ है। इसका सही आंसर क्या है? अलवर राज्य प्रजामंडल की स्थापना 1938 के अंतर्गत हुई थी। तो फोर्थ नंबर यहाँ पर सही आंसर होगा। आगे यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो कौन सा सुमेलित नहीं है वो बताना है। जैसलमेर प्रजामंडल के सामने दे रखे हैं मीठालाल व्यास, बांसवाड़ा प्रजामंडल भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी, प्रतापगढ़ रमेश चंद्र ओझा और करौली त्रिलोकचंद माथुर। देखिए यहाँ पर सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, प्रतापगढ़ प्रजामंडल के नेता नहीं है रमेश चंद्र ओझा। बाकी जितने भी यहाँ पर प्रजामंडल दे रखे हैं उनके सामने जो नेता दे रखे हैं वो सभी सही दे रखे हैं, तो आप ये ध्यान रखिएगा। राजस्थान के निम्नलिखित प्रजामंडलों पर विचार कीजिए, किशनगढ़, बांसवाड़ा और जयपुर। तो यहाँ पर हमें क्या बताना है, इनकी स्थापना के अनुसार सही कालक्रम हमें यहाँ पर बताना है। तो देखिए स्थापना वर्ष याद रखना कितना अधिक आवश्यक है, 2021 में आया हुआ क्वेश्चन है। देखिए जयपुर प्रजामंडल की स्थापना सबसे पहले हुई थी 1931 के अंतर्गत। उसके बाद में किशनगढ़ प्रजामंडल की उन्नीस सौ उनचालीस में, और बांसवाड़ा प्रजामंडल की 1943 में। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तीन, एक और दो, इस प्रकार। ठीक है, तो ये वाला ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। 1938 में जयपुर राज्य प्रजामंडल का प्रथम वार्षिक अधिवेशन किसकी अध्यक्षता में आयोजित हुआ? तो देखिए ये हुआ था जमनालाल बजाज की अध्यक्षता में आयोजित। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद का प्रथम अधिवेशन आयोजित हुआ था, तो ये कहाँ पे हुआ था? बॉम्बे के अंतर्गत। कौन 1938 ईस्वी में भरतपुर में स्थापित प्रजामंडल के अध्यक्ष बने? तो देखिए कौन बने थे? गोपीलाल यादव। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए उस समय जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष थे हीरालाल शास्त्री। जयपुर में आज़ाद मोर्चा का गठन किसके नेतृत्व में हुआ? तो देखिए आज़ाद मोर्चा का गठन ये हुआ था बाबा हरिश्चंद्र के नेतृत्व में। देखिए जितने भी फैक्ट आए हैं ये सभी हमने जो हमारी स्प्रिंग बोर्ड अकेडमी की सीरीज मैंने चलाई थी rajasthan gk की, तो वहाँ पर ये सारे फैक्ट हमने देखे थे। आगे यहाँ पर देखते हैं, मेवाड़ प्रजामंडल का अस्थायी कार्यालय कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो देखिए ये किया गया था अजमेर के अंतर्गत। भरतपुर प्रजामंडल निर्माण की घोषणा किस स्थान पर हुई थी? तो ये हुई थी रेवाड़ी स्थान पर। मेवाड़ प्रजामंडल का प्रथम अधिवेशन का अध्यक्ष कौन थे? तो मेवाड़ प्रजामंडल के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष थे माणिक्यलाल वर्मा। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसने की? तो ये की गई थी माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा। और बलवंत सिंह मेहता मेवाड़ प्रजामंडल के प्रथम अध्यक्ष बने थे। जून 1941 ईस्वी में अलवर राज्य प्रजामंडल द्वारा आयोजित जागीर माफी प्रजा सम्मेलन राजगढ़ का उद्घाटन किसने किया? तो देखिए इस सम्मेलन का उद्घाटन किया गया था श्री सत्यदेव विद्यालंकार ने। तो आप ये ध्यान रखिएगा, ये एक डिफिकल्ट प्रकार का क्वेश्चन है, तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। 1936 ईस्वी में मगाराम ने किस स्थान पर बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना की? तो देखिए बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना कोलकाता में की गई थी मगाराम वैद्य के द्वारा 1936 में। निम्नलिखित में से कौन सा शेखावटी के पंचपाणी नहीं है? बिसऊ, मलसीसर, अलसीसर, मंडावा। तो देखिए इसका सही आंसर है अलसीसर। 15 दिसंबर 1945 को मीठालाल व्यास द्वारा जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना कहां पर की गई? तो देखिए ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना जोधपुर के अंतर्गत की गई थी, किनके द्वारा? मीठालाल व्यास के द्वारा। नारायणी देवी वर्मा एवं स्नेहलता वर्मा किस प्रजामंडल से संबंधित रही है? तो देखिए ये संबंधित रही है मेवाड़ प्रजामंडल से, तो आप ध्यान रखिएगा। किस राज्य के प्रजामंडल ने 1936 ईस्वी में कृष्णा दिवस मनाया? तो देखिए कृष्णा दिवस मनाया गया था जोधपुर प्रजामंडल के द्वारा। भारत छोड़ो आंदोलन के संचालन हेतु आजाद मोर्चा का गठन कहाँ पे हुआ था? तो देखिए ये कहाँ पे हुआ था? जयपुर के अंतर्गत। कागड़ कांड किस प्रजामंडल आंदोलन के दौरान घटित हुआ? तो देखिए ये हुआ था बीकानेर प्रजामंडल आंदोलन के दौरान। चुन्नीलाल व अमृतलाल पायक का संबंध किस प्रजामंडल आंदोलन से मुख्यतः जुड़ा हुआ है? तो देखिए अधिकतर इस प्रकार के प्रश्न आ रहे हैं। प्रजामंडल कौन सा ये? प्रतापगढ़ प्रजामंडल आंदोलन। तो इस प्रजामंडल के संस्थापक ये दे रखे हैं चुन्नीलाल और अमृतलाल पायक। यहाँ पर हमें सम्मिलित करना है। राजस्थान सेवा संघ, देश हितैषिणी सभा, अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद और चैम्बर ऑफ प्रिंसेस। तो देखिए यहाँ पर सभी जो विकल्प है वो सही सम्मिलित दे रखे हैं। राजस्थान सेवा संघ का स्थापना वर्ष 1919, देश हितैषिणी सभा उन्नीस अठारह सौ सतहत्तर, अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद 1927 और चैम्बर ऑफ प्रिंसेस की स्थापना हुई थी 1921 में। तो ये स्थापना वर्ष आप ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। मारवाड़ प्रजामंडल का गठन कब किया गया? तो ये स्थापना वर्ष यहाँ पर पूछा गया है 1934 में। मेवाड़ राज्य प्रजामंडल की स्थापना को के द्वारा की गई? तो देखिए मेवाड़ राज्य प्रजामंडल की स्थापना हुई थी 24 अप्रैल 1938 को, किनके द्वारा? तो माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा। तो आप ये ध्यान रखिएगा। बूंदी प्रजामंडल की स्थापना किसने की? तो देखिए बूंदी प्रजामंडल की स्थापना की गई थी कांतिलाल चौथानी के द्वारा। किस राजपूत राज्य के प्रजामंडल की स्थापना कलकत्ता में की गई? तो देखिए आप जस्ट आगे हमने ये देखा था और आप सभी को पता होगा बीकानेर प्रजामंडल की, तो आप ध्यान रखिएगा। राजपूताना के किस राजघराने ने प्रजामंडल को संरक्षण दे रखा था? तो ये कौन सा राजघराना है? बीकानेर राजघराना। निम्न में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? मेवाड़ 1936, अलवर 1938, हाड़ौती 1934, जयपुर 1931। देखिए मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना जो वर्ष दे रखा है यहाँ पर 1936, ये गलत है। बाकी जितने भी यहाँ पर प्रजामंडलों के स्थापना वर्ष दे रखे हैं ये सभी सही हैं। तो मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना कब हुई ये आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के बतानी है, क्योंकि हमने जो स्प्रिंग बोर्ड अकेडमी का वीडियो देखा है, इसके अलावा आरबीसी के जितने भी वीडियोस देखे थे आरबीसी की, वहाँ पर भी हमने प्रजामंडल के सारे स्थापना वर्ष देखे थे। तो अब आपको यहाँ पर बताना है कि मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना कब हुई थी। आगे यहाँ पर देखते हैं राजस्थान का प्रथम प्रजामंडल कौन सा था? तो यह था जयपुर प्रजामंडल। हाड़ौती सेवा संघ की स्थापना संस्थापक कौन है? तो ये है नैनूराम शर्मा।
सिरोही राज्य प्रजामंडल का संस्थापक था तो कौन थे? गोकुल भाई भट्ट। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है वो हमें यहाँ पर बताना है। देखिए थर्ड नंबर यहाँ पर सही दे रखा है, बीकानेर राज्य प्रजा परिषद जे नारायण व्यास, ये सही सुमेलित नहीं है। तो जो भी सही सुमेलित है वो देख लेते हैं। जैसलमेर राज्य प्रजामंडल मीठालाल व्यास, डूंगरपुर राज्य प्रजामंडल भोगीलाल पांड्या, झालावाड़ राज्य प्रजामंडल कन्हैयालाल मित्तल। तो ये सभी सही सुमेलित है, इनके बारे में आप ध्यान रखिएगा। और बीकानेर राज्य जो प्रजामंडल है इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो मगाराम वैद्य के द्वारा। कोटा राज्य प्रजामंडल के संस्थापक थे तो कौन थे? नैनूराम शर्मा। तो देखिए प्रजामंडल से संबंधित अधिकतर प्रश्न हमने अभी तक तो यही देखे हैं कि उनके संस्थापक कौन है या फिर स्थापना वर्ष। तो ये फैक्ट आपको जरूर ध्यान में रखना है। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। तो यहाँ पर देखिए सभी विकल्प सही सुमेलित दे रखे हैं। डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना उन्नीस सौ चौवालीस, जयपुर की उन्नीस सौ इकतीस, बीकानेर की उन्नीस सौ छत्तीस और अलवर की उन्नीस सौ अड़तीस में हुई थी। जयपुर प्रजामंडल के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे ये? जमनालाल बजाज। प्रजामंडल का मुख्य उद्देश्य था, तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? नागरिकों के अधिकारों के लिए संघर्ष। राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कहां पर हुई थी? तो ये हुई थी वर्धा के अंतर्गत। निम्नलिखित में से कौन सा यहाँ पर गलत युग्म है वो देखना है। तो फोर्थ नंबर यहाँ पर सही है, बूंदी प्रजामंडल माणिक्यलाल वर्मा यहाँ पर गलत दे रखा है। तो जो सही है वो देख लेते हैं। करौली प्रजामंडल के संस्थापक त्रिलोकचंद माथुर, अलवर प्रजामंडल के हरिनारायण शर्मा, सिरोही प्रजामंडल के गोकुल भाई भट्ट। मेवाड़ प्रजामंडल के प्रथम अध्यक्ष थे तो कौन थे? ये थे बलवंत सिंह मेहता। उन्नीस सौ उनचालीस में करौली प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? तो देखिए करौली प्रजामंडल के संस्थापक कौन थे? त्रिलोकचंद माथुर। हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई? तो ये की गई थी नैनूराम शर्मा की अध्यक्षता में। भोगीलाल पांड्या किस प्रजामंडल आंदोलन से संबंधित थे? तो डूंगरपुर प्रजामंडल से संबंधित। मारवाड़ पब्लिक सोसाइटी ऑर्डिनेंस कब जारी किया गया? तो ये किया गया था उन्नीस सौ चौंतीस के अंतर्गत। सत्रह जुलाई उन्नीस सौ छियालीस को किस राज्य में बीरबल दिवस मनाया गया? तो ये कहाँ पे मनाया गया था? बीकानेर के अंतर्गत।
बीकानेर प्रजामंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे मगाराम वैद्य। कन्हैयालाल मित्तल, मांगीलाल भव्य, मकबूल आलम किस राज्य प्रजामंडल से संबंधित थे? तो देखिए ये सभी संबंधित थे झालावाड़ राज्य प्रजामंडल से। जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में अखिल भारतीय देशी राज्य प्रजा परिषद का जो सातवां अधिवेशन है वो कहाँ पर आयोजित हुआ था? अब देखिए ये प्रश्न जस्ट 2021 की जो लेटेस्ट भर्ती हुई थी, जस्ट आगे हमने ऊपर प्रश्न देखा था, वहाँ पे ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। और ये प्रश्न इससे पहले किस एग्जाम में आ चुका है? तो रिसर्च एनालिसिस एग्जाम 2017, ठीक है, वहाँ पर ये ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है। तो जिन स्टूडेंट ने भी ओल्ड पेपर के क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे उनका ये क्वेश्चन सही हुआ होगा। तो उदयपुर इसका सही आंसर है। सातवें जो अधिवेशन है अखिल भारतीय देशी राज्य प्रजा परिषद का, उसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। जयपुर प्रजामंडल की स्थापना कब हुई थी? 1931 में जमनालाल बजाज और कर्पूरचंद पाटनी के द्वारा की गई थी। तो आप ध्यान रखिएगा। पंडित नैनूराम शर्मा किस प्रजामंडल से संबंधित थे? तो देखिए इनका संबंध है कोटा से। डूंगरपुर राज्य प्रजामंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे भोगीलाल पांड्या। निम्नलिखित में से यहाँ पर कौन सा सही सम्मिलित नहीं है वो बताना है। तो देखिए अलवर प्रजामंडल के संस्थापक गलत दे रखे हैं, हरिनारायण शर्मा है अलवर प्रजामंडल के संस्थापक, ना कि लादूराम व्यास। सिरोही प्रजामंडल के हैं गोकुल भाई भट्ट, करौली के हैं त्रिलोकचंद माथुर और जैसलमेर के मीठालाल व्यास। तो देखिए प्रजामंडल के जो संस्थापक और जो वर्ष हैं, स्थापना वर्ष, वो आप कंठस्थ याद कर लीजिएगा, क्योंकि यही से हमें अधिकतर प्रश्न देखने को मिल रहे हैं। मेवाड़ प्रजामंडल के प्रमुख नेता जिन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 21 अगस्त 1942 को गिरफ्तार किया गया था, तो वे कौन थे? तो देखिए ये प्रमुख नेता थे माणिक्यलाल वर्मा, बलवंत सिंह मेहता और मोहनलाल सुखाड़िया। अठारह ईस्वी में किस शहर में परोपकारिणी सभा की स्थापना हुई थी? तो ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी अजमेर के अंतर्गत। हमारा अंतिम प्रश्न है, उस नेता को पहचानिए जो जयपुर प्रजामंडल में सक्रिय नहीं था। तो रामकरण जोशी, दौलतमल भंडारी, प्रयागराज जो भंडारी हैं और देवीशंकर भंडारी, ये ऑप्शन है आपके। इनमें से देखिए जो प्रयागराज भंडारी हैं ये जयपुर प्रजामंडल में सक्रिय नहीं थे। बाकी जितने भी रामकरण जोशी, दौलतमल भंडारी, देवी शंकर तिवारी, ये जयपुर प्रजामंडल के अंतर्गत सक्रिय रहे थे। किस रूप में? तो आज़ाद मोर्चा के रूप में।
तो आप ये ध्यान रखिएगा। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। अब देखिए reet exam के काफ़ी कम दिन बचे हैं, तो आप अपनी स्टडी में अच्छे से लग जाइएगा। पेपर इस बार काफ़ी स्टैंडर्ड लेवल का बनने वाला है रीट का, तो आप जो सिलेबस के अंतर्गत दे रखा है एनसीईआरटी की पुस्तकें जो कि 21-22 की हैं, उन्हें एक बार ज़रूर रीडिंग करिएगा। बाकी ओल्ड पेपर के क्वेश्चन वाली सीरीज मोस्ट इंपॉर्टेंट है रीट के लिए। Rajasthan GK की आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन जो इंडियन हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी है उसके लिए आपको एनसीईआरटी की बुकें पढ़नी होगी और एनसीईआरटी ज्योग्राफी का मैटर लगभग तैयार हो चुका है, उसकी पीडीएफ की अनाउंसमेंट मैं आपको जल्द कर दूंगा। आप अच्छे से अपनी तैयारी करें और हमेशा सकारात्मक रहे, आगे बढ़ते चलें। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। अगर चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।